केजरिवाल सरकार के तथा कथित स्वास्थ्य मौडल की हकीकत एक तरफ दिल्ली के सीएम केजरिवाल दावा करते हैं कि वे दिल्ली के जनता को सबसे अच्छा स्वास्थ्य उपचार दी रही है लेकिन दूसरी तरफ ये सरकार अपनी उसी स्वास्ते व्यवस्था से मासूमों की जान ले रही है दिल्ली के महला क्लीनिक में खांसी की गलत दवाद देने से तीन मासूम बच्चों की जान चली गई कलावती सरन चिल्डर्न होस्पिटल में डेक्स्ट्रो मेथॉर्फन से हुई पॉईजनिंग के 16 मामले सामने आये जिन में से तीन बच्चों की अस्पताल में मृत्य हो गई है इन बच्चों को दिल्ली सरकार के महला क्लीनिक द्वारा डेक्स्ट्रो मेथॉर्फन दवा निर्धारित की गई थी और इस दवा को बच्चों को नहीं दिया जाता है दिल्ली की स्वास्ते व्यवस्था और मुखला क्लीनिक को लेकर केजरिवाल अलग-अलग राजियों में जाकर अपनी फीट थप थपाते नहीं थपते लेकिन इस घटना ने दिल्ली सरकार के सभी दावों पर प्रशंचिन खड़े कर दिये हैं क्या दिल्ली समेट बाकी राजियों में भी आप सरकार इसी तरह की स्वास्ते सुधिधा देनी की बात कर रही है दिल्ली में तीन मासूम बच्चों की जान चली गई है दरजनों भरती हैं लेकिन केजरिवाल फिलहाल चुनावी सभाओं में दियस्त है